हेलो फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कम्प्यूटर से सम्बंदित कुछ इंपॉर्टेंट कोश्चन्स तो आएए देखते हैं पहला सवाल है आपका कि निम्न में से कौन सिस्टम सॉप्ट्वेर का उदाहरन है सिस्टम सॉप्ट्वेर का एक्जामपल चार आपके दे रखे हैं तो इन में से आपको बताना है कि सिस्टम सॉप्ट्वेर का उधारन इन में से कौन है तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें Unix Unix जो है एक सिस्टम सॉप्टवेर है ये चीज हमेशा याद रखे नेक्स्ट कोश्चन है कि विग्यापन उपलब्द करने वाला सॉप्टवेर पैकेज क्या कहलाता है विग्यापन जो कि मतलब की एड़ी से बोलते हैं लोग कि विग्यापन उपलब्द कराने वाला सॉप्टवेर पैकेज क्या कहलाता है तो उसे हम लोग कहते हैं एडवेर कि विग्यापन उपलब्द कराने वाला सॉप्टवेर पैकेज जो है एडवेर कहलाता है next question है कि mouse, trackball, joystick निम्न में से किसका उदाहरन है चार option दिये गया है तो इसका answer हो जाएगा इसमें pointing device ठीक है mouse, trackball और joystick जो है pointing device होगा हलाकि इसमें से जान लिजे कि ये सामाननेता एक input device है लेकिन इसका उपयोग हम लोग कहा करते है तो screen पर कोई भी content जो दिया रहता है उसे point करने के लिए हम लोग इसका use करते है इसलिए हम लोग इसे pointing device भी कहते है और ऐसे याद रखिए ये सब हमारे क्या है info device है next है आपके कि किसी network पर computer का पता क्या कहलाता है तो computer का पता कहलाता है आपका IP, option number D IP address का पूरा नाम क्या है तो internet protocol address यह address जो है किसी भी network पर computer का पता लगाने के लिए होता है और यह address जो है दुयाधारी पद्दती जो की binary होती है उसमें 32 bit का यह होता है next question है कि copy करने के लिए copy करने के लिए कौन सी shortcut की है तो यानि की copy हो, paste हो, इन सब के लिए अगर हम कोई sort की अपनाना चाहे तो इन्हें से कौन सा की हम लोग अपना सकते हैं तो control plus C अगर हम करते हैं तो हमारा जो भी file रहता है जो भी चीज़े हमें copy करने रहती है तो वो copy हो जाती है control plus C दबाने से option number B हो जाएगा इसका answer next question है कि एक A की कृत पत IC chip किसका बना होता है एक A की कृत पत जो है चिप किसका बना होता है नहीं IC chip जो है किसका बना होता है तो ये बना होता है silicon का option number C next question है कि internet पर no charge में सामानेता परिचित software bug की मरमत dash कहलाती है तो ये कहलाती है patch option number B किसी भी software के release होने के बाद उसमें से जो तुरूटी पाई जाती है उन्हें जो है ततकाल निदान के लिए परियोगताओं को patch के माध्यम से उसका समाधान उपलब्द कराया जाता है next question है कि Excel में कोई भी formula सदैब निम्न से प्रारंब होता है कि जब हम लोग Excel पे work करते हैं तो कोई भी formula type करने से पहले इन में से कौन सा हम लोग सबसे first में type करते हैं तो सबसे first में type करते हैं हम लोग equal to option number C next question है कि निम्न में से कौन सी computer की ओस्थाई memory है RAM, ROM, floppy या hard disk तो answer हो जाएगा हमारा RAM option number A RAM जो है ओस्थाई memory है यनि कि जब तक आप work कर रहे हैं और अगर आप उसे save करके नहीं रखते हैं तो अगर light cut जाएगी तो वो आपका खतम हो जाता है इसलिए RAM को हम लोग आस्थाई memory कहते हैं next question है कि कौन सी device program और data के बीच अंतर समझता है कौन सा divide है जो कि program और data के बीच अंतर को समझता है तो वो होगा हमारा microprocessor option number D next question है कि accessories जिस अस्थान पर system unit से जुड़ता है उसे क्या कहेंगे तो उसे कहते हैं port option number A कि accessories जिस अस्थान पर system unit से जुड़ता है उसे हम लोग क्या कहते हैं तो port कहते हैं next है कि कि किस memory में यानि कि किसी memory में रखा data जो है बीचली के जाते ही समाप्त हो जाता है भी मैंने just पहले इसकी चर्चा की है और अस्थाई memory की हो जाता है इसलिए इसका answer हो जाएगा option number A RAM का full form होता है random access memory next question है कि alt shift control को कौन सा key कहते हैं या कौन सा key या कहलाता है तो इसमें से चार option दिये गए जिसमें से कितीन option है जिस चौत option है आपका none of these तो इसका answer हो जाएगा none of these option number D क्योंकि alt shift और control जो है या एक modified key होती है next है कि निम्न में से कौन RAM का परकार नहीं है तो RAM का परकार नहीं होगा तो ये होगा PRAM option number A next हो का आपका कि C1 डैस अस्तर ये programming language है C1 language है तो इसमें जो है या कैसा मतलब कि programming language है ये तो इसका answer हो जाएगा high level language या फिर HLLB हम लोग इसे कहते हैं option number C तो C जो है इसे करते हैं हम लोग हिंदी में उचस्तर ये भासा तो C एक उचस्तर ये भासा है जो कि अंग्रेजी में लिखी जाती है तथा इसे आसानी से समझा जाता है जबकि आगे हम लोग जानेंगे assembly language के बारे में आपसे question भी दे रखा है कि assembly language क्या है तो assembly language जो है या एक low level language है option number B जिसे कि हम लोग कहते हैं निम्न अस्तर ये भासा और इसे जो है आसानी से समझा नहीं जा सकता है next question है कि निम्न में से कौन सा network में telephone line का परियोग होता ये सारे network दिये गए आपके तो किसमें जो है telephone line का परियोग होता है वो होता आपका van में wide area network next है कि किसी printer का resolution जो है निम्न में dash मापा जाता है किसमें मापा जाता है तो किसी भी printer का resolution जो होता है वह मापा जाता है आपका dots per inch यानि कि जैसे हम लोग कहते हैं dpi option number है आपका c next है आपका कि नीमन में कौन input device और output device दोनों ही है आपका तो input और output जो दोनों है वो है आपका modem option number d next है कि सबसी ज़्यादा परियोग में आने वाली pointing device कौन सी है pointing device के बार में पहले ही बताया मैंने तो उसमें से कहता है सबसी ज़्यादा यह सारे की सारे आपके pointing device है तो इसमें से मतलब कि कौन है जो कि सबसे ज़्यादा यूज होता है तो सबसे ज़्यादा यूज होने वाला कौन सा है आपका mouse option number c next है कि LCD का पूरा नाम क्या है तो LCD का पूरा नाम जो है वा है आपका liquid crystal display option number d next question है आपका कि निम्न में से कौन सा image file extension नहीं है question है आपका कि इन में से जो है कौन सा image file extension नहीं है तो इसका answer हो जाएगा option number c wave wav इसका full form होता है आपका कि wave audio file format ओके तो इसका answer हो जाएगा option number c wave next question क्यों चलते हैं हम लोग next है कि computer memory की सबसे बड़ी इकाई कौन सी है तो computer memory की सबसे बड़ी इकाई जो है वह होगी tv यानि कि terabyte option number a next है कि निम्न में से कौन internet में परियोगत होने वाली एक भासा है यनि कि इन चारो option में कौन सा है option जो कि internet में परियोगत होने वाली एक language है एक भासा है तो इसका answer हो जाएगा जावा option number b next question है आपका कि redo निम्न लिखित द्वारा किया जाता है redo मतलब कि undo redo जो आप लोग करते हैं undo means back जाते है redo means उसके मतलब कि आगे जो आपने किया था back आने के पहले तो वहां जाने के लिए तो इसमें से कौन सा use किया जाता है कौन सी key का तो उसके लिए आपको किया जाता है control plus y का redo के लिए किया जाता है control plus y और undo के लिए किया जाता है control plus z next question है कि निम्न में से कौन operating system का एक उदाहरन है तो operating system का एक उदाहरन आपके option में dos unix or two तो इसमें हो जाएगा all of these option number D next question है आपका कि इन में से कौन communication device का एक example है तो communication device का एक example है वह है आपका modem option number D communication device जो है एक ऐसा hardware होता है जिसमें कि हम data को एक अस्थान से दूसरे अस्थान तक भेज सकते हैं तो communicate communication device का example क्या हो गया आपका modem next question है कि एक gigabyte लगभग होता है तो एक gigabyte जो होता है वह लगभग होता है one into ten to the power nine bytes ओके option number C और हाँ ये तो आपके इस तरह के option में दिया गया था तो इसका answer हुआ अगर एक gigabyte बराबर अगर पूछे कितना MP होता है तो वह होता है आपका 1024 सौरी यहां हो नहीं रहा है 1024 MB के बराबर होता है आपका क्या एक gigabyte ओके next question क्यों चलते हैं हम लोग कि web page का एक word जिसे क्लिक करने से दूसरा document खुलता है उसे हम लोग क्या कहते हैं उसे कहते हैं hyperlink option number B कि web page का एक word जिसे क्लिक करते हैं तो दूसरा document खुलता है उसे हम लोग क्या कहते हैं hyperlink next question है आपका कि binary system एक number system है जिसका आधहार क्या है तो binary system एक number system है जिसका आधहार क्या है तो आधहार हो है to option number B okay तो यह थी आज की वीडियो कभी कभी exam में आपको binary निकालने के लिए भी दिया जाता है तो वह मैंने पहले ही बता रखा है अगर जिनोंने नहीं देखा है तो इस वीडियो के description में इसकी link मैंने दे रखी है तो वहां जाकर आप इसे देख सकते हैं और अच्छे से easy way में आप इसे सीख सकते हैं तो आज का वीडियो आप सब को कैसा लगा यह मुझे comment box में ज़रूर बताईए और वीडियो देखने के लिए इस चानल को प्रीज लाइक करें सब्सक्राइब करें और सेयर करें तन्यवाद